Hey guys welcome to MyOnlineCA मेरा नाम है देव। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to download the form 16। देखिए कई बार क्या होता है ना, Form 16 आपके एम्प्लॉयर के द्वारा इशू नहीं किया जाता है, कुछ भी रीज़न हो सकते हैं। और मान लीजिए कोई ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई है जहां पे आपको Form 16 चाहिए ही चाहिए, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना जो खुद का Form 16 है वो एक तरह से किस तरह से जनरेट कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं Form 16 की। तो Form 16 में बेसिकली यहाँ पे एम्प्लॉयर के द्वारा इश्यू किया जाता है। अब इसके अंदर बेसिकली दो पार्ट होते हैं, एक होता है पार्ट ए, एक होता है पार्ट बी। देखिए मैं आपको सैंपल दिखा देता हूं। जैसे आप मेरे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं ये Form 16 है, इसके अंदर पार्ट ए होता है। पार्ट ए के अंदर बेसिकली आपकी जितनी भी सैलरी आपको मिली है प्लस उसके ऊपर कितना tds कटा हुआ है उसकी सिंपली यहाँ पे डिटेल्स दी होती है। जो आपका पार्ट बी होता है उसके अंदर जो है पूरी डिटेल्स के अंदर बात की गई होती है कि आपका पूरा सीटीसी पैकेज कितना है, कितनी आपको सैलरी मिल रही है, कितना आप एचआरए क्लेम कर रहे हैं, कितना आपको डिडक्शन मिल रहा है, प्रोफेशनल टैक्स कितना कट रहा है, ये सारी चीजें उसके अंदर मेंशन होती है। अब गाइस यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, जो पार्ट बी है आपका ओरिजिनल वाला वो सिर्फ एम्प्लॉयर यहाँ पे इशू कर सकता है, इसको आप किसी भी तरीके से ऑनलाइन यहाँ पे डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो आपका पार्ट ए है वो आप यहाँ पे आसानी के साथ में फैच कर सकते हैं। तो चलिए बताता हूँ कि कैसे आपको करना है। तो सबसे पहले आपको अपने अकाउंट के अंदर यहाँ पे लॉग इन करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको अपना जो है फॉर्म 26 AS यहाँ पे जो है चेकआउट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको Form 26 AS के ऊपर जाना है। अब गाइस सिंपली यहाँ पे आप इसको प्रोसीड कर दीजिए, व्यू टैक्स क्रेडिट Form 26 AS के ऊपर के ऊपर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे सिंपली आपका जो भी करंट असेसमेंट ईयर है उसको चूज कर लीजिए और यहाँ पे HTML करके व्यू एंड डाउनलोड कर लीजिए। अब गाइस यहाँ पे क्या होगा, एटलीस्ट अगर आपको अपने एम्प्लॉयर का टैन नंबर अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ पे आपको वो चीज दिख जाएगी। प्लस आपको कितनी सैलरी मिली है, अगर उसके कोई tds वगैरह कटा हुआ है तो वो भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब गाइस ये तो बात हो गई 26 AS की। अब इससे आपको Form 16A पार्ट ए यहाँ पे कैसे डाउनलोड करना है, तो इसके लिए आपको सिंपली ऊपर वाले यहाँ पे जाना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है प्रोविजनल tds सर्टिफिकेट 16, 16A एंड 27D। तो गाइस इसके ऊपर आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। आपने ऑलरेडी यहाँ पे टैन नंबर जो है यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया अपने एम्प्लॉयर का। उसके बाद में गाइस सिंपली फाइनेंशियल ईयर आप अपना जो है 20 21 यहाँ पे चूज कर लीजिए। असेसमेंट ईयर यहाँ पे 21 20 आ चुका है। प्रोविजनल सर्टिफिकेट टाइप में आपने यहाँ पे सिंपली 16 कर दिया और उसके बाद में कुछ भी चूज नहीं करना है और व्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। सो गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख सकते हैं प्रोविजनल Form 16 आपका यहाँ पे निकल चुका है। जो पार्ट ए मैंने आपको बताया था कि जिसके अंदर आपका कितना tds वगैरह का कोई भी डिडक्ट हो रखा है, प्लस आपको कितनी यहाँ पे सैलरी मिली है, उन सभी की यहाँ पे डिटेल्स होती है। तो केवल पार्ट ए ही आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और जो आपका पार्ट बी है तो जैसे मैंने बताया वो सिर्फ यहाँ पे आपका एम्प्लॉयर इशू कर सकता है। तो गाइस सिंपली आप इसका जो है कंट्रोल पी दबा के एज ए pdf जो है डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट ले सकते हैं। या इसके अलावा गाइस कई बार क्या होता है आपको सिर्फ जस्टिफिकेशन देनी पड़ती है या आपको कहीं पे प्रूफ लगाना है कि मैं इस कंपनी के अंदर एम्प्लॉय हूं। तो गाइस इसके लिए यहाँ पे एआईएस पोर्टल के अंदर भी अब आपकी एम्प्लॉय जो है पूरी इन्फॉर्मेशन वगैरह दिखाने लग गया है। तो आप जब अपना एआईएस चेक करेंगे, आप सिंपली जो है अपने यहाँ पे टैक्स पेयर इन्फॉर्मेशन के अंदर चले जाइए, तो सैलरी वाले कॉलम के अंदर आपकी कंपनी का नाम, आपको कितनी सैलरी वगैरह मिलती है, उन सभी की जानकारी यहाँ पे आपको शो कर जाएगी। तो इसको भी आप एज ए pdf डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट आउट लेके कहीं पे भी लगा सकते हैं। सो गाइस, इस तरीके से आप अपना Form 16 का पार्ट ए आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। So guys, hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.